जी हाँ दोस्तों, फाइनली, फाइनली 15 अगस्ट को भावे सखरवाल जी ने ओला कार्स की अनॉंसमेंट कर दी है जी हाँ दोस्तों, ओला कार्स की अनॉंसमेंट फाइनली हो चुकी है तो आज की वीडियो में बात करेंगे ओला कार्स के डीटेल की जो भावे सखरवाल जी ने इंटर्ड्यूस किया है नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिवाकर और आप देख रहे हैं नॉलेज और इंटर्टेन्मेंट से भरा आपका अपना चैनल दिवाकर और यूट्यूब चैनल दोस्तों, ओला क्या चाहती है? ओला एक ऐसा इकोसिस्टम डेबलब कर रही है, जिसमें आप इलेक्ट्रिक वीकल से रिलेक्टेड, सारी चीजें वो अभी जो इंडियन मार्केट में जरूरत है, उसको वो प्रोवाइड करा सकें तो ये बहुत अच्छी, एक तो सबसे बड़ी चीज है कि ओला की जो फैक्टरी है, कृष्णा नगर तामिलनाडू में, दोस्तों ये ओला का ऐसा मान कहना है कि दुनिया की सबसे बड़ी EV मैनुफाक्टरिंग फैक्टरी ये बनने वाली है, जब ये पूरी तरीके से बन इसमें बैटरी पैक पे काम हो रहा है, इसमें टू विलर अल्रेडी बनना स्टार्ट हो गया, मार्केट में लॉंच भी हो गया, अब अब ओला ने ओला कार्स भी अनॉंस्मेंट कर दिया है, जी हां दोस्तों, उसी फ्यूचर फैक्टरी में ओला कार्स भी बनेंगे, इंड इंडियन मार्केट में और इंटरनेशनल मार्केट में सर्व करें, तो दोस्तों, इस कार के बारे में जानेंगे, इस कार के फीचर्स की बात करें, तो इसके फीचर्स ये पूरी तरीके से स्पोर्टी लुक होगा, 0 to 100 km per hour की स्पीड 4 सेकेंड में तैग करेगी, इसका रें जिसको आप एक सहर से दूसरे सहर जाने में भी यूज़ करना चाहेंगे, तो कार ओला ने फाइनली ये अनौन्स किया है कि उसकी इलेक्ट्रिक कार more than 500 km per charge चलेगी, तो ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है इंडियन कंजूमर के लिए, दोस्तों इसके साथ इसकी बात करें, तो ये पूरी तरीके से all glass roof होगा, sporty look, इसमें आपको assisted driving capability भी होगी, साथ में keyless, handleless, और इसका arriving जो है वो दोस्तों, arriving 2024 में ओला ने अनौन्स किया है कि वो इस कार को market में उतार देगी, दोस्तों ये था ओला कार्स के बारे में जानकारी, अगर वीडियो पसंद आ रही है त तो share कीजिए, thank you